चाहूँगा। कहा जा रहा है कि 15 करोड़ आमदन पर सुपर टैक्स जो है वो फाइनेंस बिल में जो है ये तजवीज़ पेश की गई है। 15 करोड़ की आमदन के ऊपर सुपर टैक्स जो है वो नाफिज किया जाएगा। बिजली की पैदावार के हवाले से भी ये कहा गया कि बिजली की पैदावार और इसकी तरसील पर टैक्स लागू नहीं होगा। इसके साथ साथ बाहर खाना खाने और क्रेडिट या debit card पर अदायगी पर 5% सेल्स टैक्स आयद होगा। फर्दर आगे बढ़ते हैं और इस वक्त आपको अपडेट कर रहे हैं कि 15 करोड़ आमदन पर सुपर टैक्स आयद होगा। फाइनेंस बिल में तजवीज़ पेश किया, बिजली की पैदावार और तरसील पर टैक्स लागू नहीं होगा और साथ ही साथ बाहर खाने और क्रेडिट या debit card की अदायगी पर 5% सेल्स टैक्स आयद किया जाएगा। अच्छा, इसके ऊपर तो मैं बात करूंगा, लेकिन सर ज़रा रेहान शेख से राब्ता बहाल हुआ और उनसे हम पूछें कि वहाँ का राब्ता क्यों नहीं बहाल हो पा रहा, बजट अभी तक पेश करने में क्यों ताखिर हो रही है? जी रेहान।
जी बिल्कुल, देखिए सबसे पहले आज वफाकी काबीना का इजलास होना था, वो 2 बजे का उसका वक्त था, वो ताख़ीर से शुरू हुआ, काफ़ी लंबा इजलास उनका चला। उसके बाद कौमी असम्बली का जो इजलास जिसमें मालियाती बिल 2023-24 को पेश करना था, 4 बजे का वक्त था। चूँकि 4 बजे वफाकी काबीना का इजलास चल रहा था, अहम फ़ैसले अंदर किए जा रहे थे, उसकी वजह से ताहाल जो है अभी तक कौमी असम्बली का इजलास में बजट पेश करने की जो कार्रवाई अब तक ना हो सकी। इसके अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, उस पर डिबेट जारी है। बतलाया जा रहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ ने वफाकी काबीना के इजलास में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के हवाले से काफ़ी भरपूर जो है वो केस ख़ुद से लड़ा है और कहा है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में ख़ातिर ख्वाह इजाफ़ा किया जाए।
अच्छा,
हमें अंदाज़ा है कि महंगाई की वजह से सरकारी मुलाजमीन कितने बेबस हैं। ये वो इस वक्त जो है वज़ीर ख़जाना इसहाक डार।
नहीं, सिर्फ सरकारी मुलाजमीन ही बेबस है, जो सरकारी मुलाजमीन नहीं है उनका कोई वाली वारिस नहीं है, ये क्या मतलब हुआ रेहान?
जी बिल्कुल, देखिए ओवरऑल तो उन्होंने जो अभी वज़ीर आज़म ने जो तकरीर की उस पर उन्होंने एक जो ज़राअत के शोबे पे जो बिला सूद कर्ज़े हैं उसके अहाता बढ़ाने की बात की, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों की बात की, साथ में ये कहा हमें अंदाज़ा है महंगाई से हर शख्स परेशान है, बिलखुसूस सरकारी मुलाजमीन को उन्होंने कहा कि इसमें इसहाक डार की तरफ इशारा करके कि इनकी तनख्वाहों में इजाफ़ा किया जाए। वफाकी काबीना का इजलास काफ़ी तूल पकड़ा, वज़ीर ख़जाना ने भी अंदर स्पीच की, वज़ीर आज़म ने स्पीच की। इस वफाकी काबीना के इजलास से कबल जो वज़ीर ख़जाना इसहाक डार हैं उन्होंने गैर रस्मी इजलास भी किया, जिसमें सेक्रेटरी ख़जाना और चेयरमैन FBR के अलावा मेम्बरान जो FBR के जो मेंबर्स हैं वो शामिल थे। बुनियादी तौर पर उन्होंने ब्रीफिंग ली और तमाम चीज़ों को ओवरऑल सामने रखा और कहा कि अभी वफाकी काबीना का इजलास है, इसके अंदर हतमी मंजूरी दी जाएगी। तो इसके अंदर महंगाई तो है और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, किस किस तरह करना, क्या करना है, वफाकी काबीना हतमी जो मंजूरी देनी है वो किस तरह मुमकिन है, उनसे
ठीक है जी, तो अब क्या उम्मीद है, क्या तवक्का है, कितनी देर में शुरू हो जाएगा इजलास?
देखिए, इजलास का टाइम तो 4 बजे था और बतलाया यह जा रहा है कि शायद अब से आधे घंटे के अंदर ये इजलास जो है वो शुरू हो जाए।
ठीक है जी, बहुत शुक्रिया।
कुछ मेंबरान जो हैं।
रेहान शेख हमारे साथ मौजूद थे और ज़ाहिर है कि देर हो रही है, ये देर हो रही है तो किस वजह से हो रही है ये भी आज की इस स्पीच से कुछ निकालने की कोशिश करेंगे। पूरा पैनल हमारे साथ इस वक्त।